Cineink.com.
Cine Ink podcast, Hindi और उर्दू के प्रोग्रामों का मशहूर मंच।
नमस्कार, मेरा नाम है Achala Sharma. सुनिए cineink podcast की पेशकश ब्रिटेन में hindi kahani. इस सीरीज में हम ब्रिटेन में रहने वाले कुछ जाने माने hindi कहानीकारों की कहानियां पेश कर रहे हैं। तो इस कड़ी में आज सुनिए ब्रिटेन की एक और महिला लेखिका Shail Agarwal की कहानी। varanasi उत्तर प्रदेश में जन्मी Shail Agarwal ने अंग्रेजी में एमए किया और 1968 से ब्रिटेन में आ बसीं। कलात्मक रुचि और दार्शनिक रुझान रखने वाली Shail Agarwal ने hindi के अलावा अंग्रेजी में भी विचारों और भावों को कविता, कहानी और निबंध में कलमबंद करना शुरू किया। प्रवासी मीडिया सम्मान, कमलेश्वर कथा सम्मान तथा साहित्य सारथी सम्मान से पुरस्कृत Shail Agarwal के अब तक 2 कहानी संग्रह, एक कविता संग्रह और एक निबंध संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं। इनके अलावा उन्होंने कुछ विश्व प्रसिद्ध कवियों की कविताओं का hindi में अनुवाद भी किया है। उनके 2 उपन्यास धारावाहिक के रूप में पत्रिकाओं में छप चुके हैं। Shail Agarwal की कहानियों के केंद्र में उनके नारी पात्र हैं और ब्रिटेन के परिवेश में लिखी गई उनकी कहानियों में अगर अतीत के मोह में जकड़ी भावुकता दिखाई देती है तो उसे चुनौती देता हुआ तर्क भी मुखर होता है। तो सुनिए Shail Agarwal से उनकी ऐसी ही एक कहानी, basera.
सोचा भी नहीं था कि यूं मिलेगा। अचानक ही साथ हो लिया था वह, आंचल से लिबड़ा लिपटा। पलटकर हाथ में लेकर खुशी से बल्लियों उछलते मन के साथ ऋतु देखे जा रही थी। विश्वास ही नहीं हो पा रहा था, कैसे आया, कहाँ से आया यह। फिर तो ढूंढती आंखें बयार की बेचैनी से चारों तरफ घूम गईं और तुरंत ही ठीक आंख के सामने वहीं दरवाजे के पास मिल भी गया उसे वह। वही सुनहरा चमकता रंग, मानो आकाश का सारा सोना उन नाजुक पंखुड़ियों में सिमट आया हो। रंग, रूप, आकार सब कुछ तो वही था। झुककर नाम पढ़े, इसके पहले ही सेल्स काउंटर पर खड़ी लड़की समझाने आ पहुंची। कितना सुंदर है, है ना? जब पूरी रवानी में खिलेगा तो और भी सुंदर लगेगा। लबर्नम की एक नई किस्म है, पहली बार यहाँ इंग्लैंड में।
हमारे नारंगी फूल जो आग की लपटों से चमकते हैं, उनसे थोड़ी फर्क। इंडियन लबर्नम, यह भी परीनियल ही है। हर साल इन्हीं दिनों खूबसूरत समा बांध दिया करेगा। क्या तुम भारत से हो? अचानक ही वृद्ध से दिखते व्यक्ति ने काउंटर के पीछे से ही पूछा। हाँ। रितु ने घूमकर देखा, कमीज उतारे पंखे के सामने बैठा और आइसक्रीम खाता हुआ आदमी अचानक ही आई इस गर्मी की लहर के सारे मजे ले रहा था। रिद्धू का तो जैसे मन ही पढ़ लिया था उसने। अच्छा है ना यह मौसम, गुलाबी गुलाबी गर्मियों का, बिल्कुल तुम्हारी गुलाबी गुलाबी सर्दियों की ही तरह। क्यों भारत की याद आ रही है ना अब? 5 साल रहा हूँ मैं भारत में, सन 42 से 47 तक। अब भी अक्सर जाता हूँ। मुझे भारत बहुत अच्छा लगता है। वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, खाना पीना, रीत रिवाज सभी कुछ। दुनिया में छुट्टी मनाने की एक बेहद अच्छी जगह है भारत। कितनी वैरायटी है उस देश में। फिर खुद ही उसके पास आकर बोला, ले जाओ इसे, अच्छा लगेगा तुम्हें। लगेगा कि भारत ही वापस आ गया तुम्हारे बगीचे में, या फिर तुम खुद ही वापस भारत पहुंच गई। अब रिधु कैसे रुक पाती, झटपट पैक करवाकर घर ले आई। रास्ते भर आंखें सपने देख रही थीं। कभी पल भर में दिल्ली पहुंच जाती, चाणक्यपुर के उस घर में जिसके दरवाजे पर वह अमलतास का पेड़ था, वहीं जहां वह दरवान बैठा करता था, तो कभी अपने london के इस घर के दरवाजे पर अमलतास फूलों से लदा फदा दिखाई देने लगता उसे। वैसे तो उसकी पूरी गली पर ही अमलतास की टहनियां छतरी सी तन जाया करती थीं, और जब जब धूप से तपती सड़कों पर ये पत्तियां अपना सुनहरा कालीन बिछाती तो रिद्धू तुरंत ही तपती धूप में भी चप्पल हाथों में लेकर चलने लग जाती। वह तो यहाँ भी वे सारे ही पेड़ लगाएगी जो भारत में उसके अपने कमरे की खिड़की के नीचे थे। पेड़ जो एक हल्के हवा के झोंके के साथ खुशबू भर भर कर उसका स्वागत किया करते थे। पेड़ जिनकी फूलों लदी टहनियाँ उसके कमरे की दीवारों को अपनी परछाइयों से तस्वीर सा सजा देती थी। रात की रानी, हार सिंगार, सभी कुछ तो। यूं तो यहाँ भी एप्पल ब्लॉसम और चेरी ब्लॉसम की पत्तियां वैसे ही झरझर के सफ़ेद गुलाबी कालीन बनाती हैं, पर इनमें उन फूलों जैसी मस्त महक नहीं होती, और यह बात अक्सर ही रिद्धू की आत्मा तक को तरसाती रहती।
गर्मी की उन महकती रातों की याद आते ही आज भी रिद्धू का मन भारत के लिए तरसने लग जाता। पर कौन कहता है कि भारत छूट गया रिद्धू से? उसने तो कभी दूर ही नहीं होने दिया भारत को खुद से। जहाज में बैठते ही 8 घंटे में ही तो दिल्ली पहुंच जाती है वह। कभी कभी तो नागपुर वाली दीदी को ज़्यादा वक्त लग जाता है घर तक पहुंचने में। अब दादा की मौत पर ही ले लो, दादाजी के बुलाते ही रिद्धू तो तुरंत ही पहुंच गई थी, पर दीदी उनके गुजरने के 2 दिन बाद ही पहुंच पाई थी। दुनिया तो बस पूरी मन में ही होती है और फिर जहां चाह वहां राह। अब रिद्धू को अपनी समझ और दूरदर्शिता पर कुछ कुछ भरोसा सा होने लगा था, या फिर अब उसने खुद को फुसलाना सीख लिया था। सब कुछ मिलने लगेगा अब यहीं पर धीरे धीरे, इन सब्जी और मसालों की तरह ही। बच्चे उसके मन में उठती भारत के प्रति बेताबी को देखकर उसे समझाते न थकते। फिर रिद्धू खुद को भी तो रोज एक नई तसल्ली दे लेती थी, कभी यह कहकर कि ये क्या समझेंगे अपनी मिट्टी से बिछुड़ने का गम, ये तो यहीं पर पैदा हुए हैं। तो कभी यह कहकर कि उसका दुख बर्दाश्त नहीं होता इन बच्चों से, इसीलिए तो नई नई बातों से उसे बहलाना फुसलाना चाहते हैं। वैसे भी तो वही धरती, आसमान, सूरज, तारे, इतने दुख की तो कोई बात ही नहीं, बस एक अपने लोग ही तो नहीं यहाँ पर। पर अब भारत में भी तो कौन बचा रह गया है। धीरे धीरे सभी तो छूटते जा रहे हैं। और फिर बेटी हो या बेटा, किसी न किसी बहाने सबको ही तो घर छोड़ना पड़ता है एक दिन। घर की छोड़ो, एक दिन तो यह शरीर तक छोड़ना पड़ता है। रिद्धू ने नम हुई आंखें पोंछ डाली। जब से मम्मी पापा गए हैं, कैसी बहकी बहकी बातें सोचने लग गई है वह, और कितना बदला बदला लगता है सब उसे, मानो धूप कुछ कम चमक वाली हो गई हो और चारों तरफ उमड़ती वह खुशी किसी ने चप्पा चप्पा पोंछ डाली हो। अब तो वह बाजार में नई रेशमी साड़ियों की सरसराहट और चूड़ियों की खनक तक पुलकित नहीं कर पाती है उसे। जब से पापा गए हैं कहाँ इतना घूमती फिरती है वह, फिर क्यों इतना सोचती है भारत के बारे में। अब तो उसके बच्चों के भी बच्चे हैं, यही तो है उसका देश और यही तो है उसका पूरा परिवार। कुछ दिन पहले ही कैली और नयनतारा के फूल तक देखे हैं उसने यहाँ पर, यहीं इसी पास वाली चौमुहानी पर ही। कितना अच्छा लगा था यहाँ इंग्लैंड में इन्हें देखकर। स्नोड्रॉप्स के साथ साथ सफ़ेद गुलाबी प्याजी प्याजी फूल, और तब घंटों स्केच करती कई वह अलसाई दोपहरियां याद आ गई थी रिद्धू को, जब वह किसी ऐसी ही छतनारी छांव में बैठी फूलों को निहारती रह जाती थी। अब पोती को सिखाएगी स्केच करना, पर पहले बोलना, कलम पकड़ना तो सीख ले लाडली। अपनी लंगड़ी दौड़ मारती सोच पर रिद्धू खुद भी मुस्कुराए बगैर न रह सकी। किसने बोई खेती और किसने बुनी कपास, दादी का मुहावरा अनायास ही मुंह से निकला तो रिद्धू को भी आश्चर्यचकित कर गया। कितनी माँ और दादी सी ही होती जा रही है वह भी। कल ही तो खाने की प्लेट लेकर अवनी के पीछे पीछे भाग रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे दादी और माँ उसके पीछे पीछे भागा करती थी कभी। सामने शीशे में देख कनपटी तक लटके सफेद बाल को उसने बिल्कुल माँ और दादी के ही अंदाज में कान के पीछे कर लिया और जी खोलकर मुस्कुरा पड़ी। माँ दादी की तरह नहीं तो किसकी तरह लगूंगी अब भला मैं। घर पहुंचते ही ठीक मेन गेट के पास हाइड्रेंजर की झाड़ के बगल में ही गाड़ दिया रिद्धू ने उसे। अब तो मानो रिद्धू के प्राण ही लटक गए थे पौधे में। खिड़की से सटी खड़ी निहारती ही रह जाती थी दिन भर उसे। शुरू शुरू में कुछ हफ्ते दिन में 2 बार थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डालना। चलते वक्त उस आदमी ने हिदायत दी थी, पर रिद्धू तो पूरी तरह से व्यस्त हो चुकी थी उसकी देखरेख में। जितनी बार चाय बनाने जाती, केतली में दुगना पानी उबालती और सबसे पहले बचा पानी पेड़ में जाता, फिर किसी को चाय मिलती। दिन में 20 बार जाकर उन हरी भूरी टहनियों को देखाती, कहीं कोई नई पत्तियों का कुल्ला तो नहीं फूटा, फूलों के नए गुच्छे तो नहीं निकल आए। पर 2 दिन बाद भी बस वही 2 गुच्छे ही लटके दिखाई दिए निराश रिद्धू को। वापस घर में लौटते ही पति ने मजाक किया, कल देखना पूरा पेड़ निकल आएगा, वैसे ही चाणक्यपुरी की तरह ही फूलों से लदा फदा और खड़ा हो जाएगा तुम्हारे दरवाजे पर। रिद्धू भी तो यही चाहती थी। बिना कोई जवाब दिए बस मन ही मन मुस्कुरा कर रह गई। क्यों नहीं, देखना जरूर ऐसा ही होगा एक दिन। दिन क्या, महीनों यूं ही निकल गए उस बेसब्र इंतजार में। कहीं कहीं कुछ कुल्ले फूटे भी, एक आध पत्तियां आई भी, पर खुद ही कुमलाकर भूरी भी पड़ गईं और चुपचाप झर भी गईं, पर रिद्धू आस न छोड़ पाई। बीबी जी, आप कहो तो इस सूखी लकड़ी को निकाल दूं, अब हरी तो होने से रही। जितनी बार माली पूछता उतनी बार रिद्धू खुद टूट जाती अंदर ही अंदर। अब वह पेड़ बस एक पेड़ नहीं, रिद्धू की अस्मिता से जुड़ चुका था। उसकी नज़र में पूरी भारत की आशाओं से जुड़ गया था।
अगर एक भारतीय पेड़ तक को न रोक पाई वह, तो भारतीय मान्यताओं और संस्कारों को क्या रोक पाएगी इस धरती पर। इंग्लैंड की इस धरती पर इसे तो जमना ही होगा। हजारों उन शहीदों की खातिर पनपना होगा जिन्होंने देश के लिए जानें न्यौछावर की थी। आखिर हम भी तो इनके रंग में रंगे थे, हम पर से तो इनका रंग आज तक नहीं उतरा। एक आधुनिक आत्मविश्वास से भरपूर आज़ाद भारत के सपने की खातिर पनपना होगा इसे। हमारी इस गुलामी को भी तो एक अरसा गुजर गया। अब वक्त और जमाना दोनों ही बदलना चाहिए। यह सदी हमारी है, हमारे भारत की है। इसे तो पनपना ही होगा, फलना फूलना ही होगा। कृत संकल्प सी रिंथु घंटों बैठी रह जाती पेड़ के आगे, सूखती टहनी से बातें करती। उसका देश प्रेम और स्वाभिमान दोनों ही बच्चों से मचलने लगते। तरह तरह की खाद डालती रिद्धू पेड़ में, पर पेड़ पर कोई असर नहीं होता। जाड़े भर पाले से बचाकर रखा उसने। रोज नई नई पॉलीथिन में लपेटती। आंधी पानी तक को पास न आने दिया कभी। हाथों से सहलाती, घंटों बातें करती, इसलिए शायद मरा नहीं। पर रिद्धू की हिम्मत ही नहीं पड़ी कि कभी डंडी उठाकर एक बार देख तक ले कि पेड़ ने जड़ें पकड़ी भी हैं या नहीं। उसे खुद पर, अपने भगवान पर एक अटूट विश्वास जो था। यह बात दूसरी है कि माली अब भी उसे सूखी लकड़ी ही कह रहा था। और तब बजाय इसके कि निराश हो, रिद्धू चौके में वापस जाती और एक केटल और गुनगुना पानी डाल जाती पेड़ की जड़ों में। पत्ते तो नहीं आए, पर रिद्धू को पूरी तरह से विस्मित करते हुए एक चिड़िया ने जरूर घोंसला बना डाला दीवार और टहनी के बीच बची उस जरा सी जगह में। रिद्धू की कल्पना और आशा दोनों को ही एक नई प्रेरणा मिली। कहते हैं इन पक्षियों की छठी ज्ञानेंद्रियां बहुत तेज होती हैं। जरूर ही शुभ हो गई यह जगह और फलेगी फूलेगी भी, वरना चिड़िया basera न करती यहाँ पर। रिद्धू बार बार सोचती और खुश हो लेती। कुछ दिन बाद की ही बात है, उस दिन जब कार रिवर्स कर रही थी, अचानक ही स्टीयरिंग फिसली और पेड़ से जा टकराई और तब सारी आशाओं पर पानी फेरता वह अनर्थ हो गया जिसकी रिद्धू कल्पना तक नहीं कर सकती थी। वह सपनों का पेड़, वह आधी सूखी आधी हरी टहनी कुचली और टुकड़े टुकड़े होकर भय विस्मित आंखों के आगे ही गिर पड़ी। बिल्कुल वैसे ही जैसे कभी अचानक ही देश प्रेमियों के आगे इन अंग्रेजों ने भारत की राजगद्दी संभाल ली होगी, वैसे ही हजारों परिवारों को कुचलते उजाड़ते जैसे आज उसके हाथों चिड़िया का यह घोंसला उजड़ चुका था। अच्छा हुआ जो यह तुमसे हुआ, अगर कहीं मुझसे हुआ होता तो तुम तो। उसके चेहरे की असह्य पीड़ा देखकर पति आधी बात कहते कहते ही चुप और चिंतित हो गए। रिद्धू कार से उतरी और दौड़कर धम से आकर सोफे पर पड़ रही। रिद्धू, ये चिड़िया का घोंसला तो बिल्कुल ही नहीं टूटा, पर बच्चे जरूर बहुत छोटे हैं। बहुत ही हिफाजत से चिड़िया के उन नवजात शिशुओं को हथेली पर उठाए पति आश्वासन दे रहे थे और घोंसले को वहीं वापस दूसरी शाख पर टिकाकर आश्वस्त थे। इतने नन्हे बच्चे, रिद्धू का कलेजा उमड़ा आ रहा था। नहीं बचेंगे ये, चिड़िया पलट कर आएगी ही नहीं। आदम गंध जो आ गई, सुबह तक सारे के सारे बिल्ली के पेट में होंगे। पलट कर बगीचे के उस कोने की तरफ देख तक नहीं पाई वह। ना ही चौबीसों घंटे बगीचे में रहने वाली रिद्धू कई दिनों तक बगीचे में ही वापस जा पाई और ना ही उन सूखे गुलाबों तक को काट पाई। कहीं वे चिड़िया के बच्चे डिस्टर्ब हो गए तो। अलबत्ता खिड़की और गुलाब की झाड़ पर बैठे हुए नन्हे चिड़िया के बच्चे जरूर फुदक फुदक कर दिन में 10 बार रिद्धू का हालचाल पूछ जाते और डालियों में उलझे उनके अटूटे कच्चे पंख फड़फड़ा फड़फड़ा कर नित नए संघर्ष और जोश की एक नई कहानी सुना जाते उसे। पड़ोसन और सहेली जब भी देखती रिद्धू से पूछती, आजकल बहुत व्यस्त हो गई हो, बगीचे में भी नहीं दिखती। रिद्धू एक फीकी मुस्कान के साथ हाँ कहकर बात पलट देती। पर ली समझ चुकी थी कि कहीं कुछ ऐसा है जो कि खाए जा रहा है सहेली को, पर कैसे जाने, क्या करे वह, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। कभी वह रिद्धू के लिए फेरी केक बनाकर लाती तो कभी उसे अपने घर कॉफी पर बुलाती, पर रिद्धू को तो मानो गुमसुम रहने की आदत सी पड़ती जा रही थी। सब ठीक तो है घर पर या तुम्हारे साथ? कई बार पूछा उसकी चिंतित सहेली ने, और हर बार ये वही हल्की और छोटी सी हाँ कहकर चुप हो जाती थी रिद्धू। कई कई गार्डन सेंटर गई पर इंडियन लेबरनम नहीं मिला। अगली बार भारत से ले आना, पति ने समझाने की कोशिश की, पर जरूरी तो नहीं कि वह भी पनपे ही। दबाते दबाते मन की बात होठों पर आ ही गई। उसकी आवाज की गहराई और थर्राहट से दुख का तो पता चल जाता था, पर असली भेद शायद ही कभी कोई जान पाए। फिर ऐसी बातें कहीं भी तो नहीं जा सकती। एक नहीं कई कई पीढ़ियों का दुख था यह उसका, और वह भी बेहद अपना।
3 साल निकल गए इस बात को भी। गदर के 150 साल का फंक्शन था इंडियन एम्बेसी में, साथ में उसी विषय पर एक नुमाइश थी। तैयार रिद्धू जाने को निकली ही थी कि फूलों का एक गुच्छा एक बार फिर आंचल से लिपटा लिपटा संग संग हो लिया। चुपचाप गाड़ी में आकर गोदी में आन बैठा। गुच्छे को पागल की तरह सीने से लगाए रिद्धू भावातिरेक से कांप रही थी। बरसाती नदी सा भावनाओं का एक जलजला था अब चारों तरफ। मन में उमड़ा सारा वह पानी आंखों से बह निकला। नदी के रिश्ते दो किनारों सी खुद को संभालती रिद्धू अपने ही आवेग में बही जा रही थी। राह के रोड़े, यादों की गीली मिट्टी, अच्छा बुरा सब साथ लिए और सहेजे समेटे। ये लड़ाई उसके अस्तित्व की थी, जने जमाने की ही नहीं, फलने फूलने की भी थी, खुली हवा में सांस लेने की थी। रिद्धू ने एक एक करके सारे आंसू पोंछ डाले। अब हजारों यादें शंख सीपी सी इतिहास के रेत में पड़ी भी रह जाएं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। उसका विश्वास फल फूल गया था। हजार कठिनाइयों और शकों से जूझता एक बार फिर जीत चुका था। नन्ना ही सही, अमलताश का वह पेड़ एक नहीं कई कई गुच्छों के साथ पीले पंखुड़ियों के कालीन पर उसके स्वागत में खड़ा था, वह भी उसके अपने दरवाजे पर और यहीं इंग्लैंड की धरती पर। हर तपन से रखवाली कर रहा था उसकी, छांव दे रहा था उसे, जैसे कभी चाणक्यपुरी वाले अम्मा बाबा के घर पर दिया करता था। रिद्धू का मन किया जी खोलकर हंसे, हर उस अविश्वासी को प्यार की ताकत बताए जो इस पर विश्वास नहीं करते। उसके विश्वास ने जाने कौन सा बीज इस धरती में बो दिया था कि अब छांव ही छांव थी चारों तरफ, आंखों को भी और मन को भी। हर्षातिरेक से कांपती रिद्धू को ली ने आकर संभाला तब, अरे यह तो वही अमलताश का पेड़ है ना जो दिल्ली या भारत के कई और शहरों में दिखता है। हाइड्रेंजर्स की तरह इसे भी तो लोग ड्राइव्स या सड़कों के किनारे पर ही लगाते हैं, है ना रिद्धू? इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में सरकारी वकील की तरह नियुक्त ली को अक्सर ही भारत जाने के मौके मिलते रहते हैं और साधारण जनजीवन के करीब आने के भी। हाँ हाँ, वही है यह इंडियन लबर्नम। अब देखना हर बगीचे, हर घर में तुम्हें बस यही दिखाई देगा। पता नहीं किस अंदाज और भाव से कही थी रिद्धू ने यह बात कि ली को बहुत ही गंभीर कर गई और तब खुद को और माहौल को हल्का करने के लिए मजाक किए बगैर न रह सकी वह। हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम एशियन की तरह ही इसे भी यहाँ बसने में कोई वक्त थोड़ी लगेगा। हम ब्रिटिश लोग हमेशा से ही बहुत सहनशील कौम हैं। आखिर यह क्या कह गई है, कितनी गलतफहमी है इन्हें खुद को लेकर। बेशर्म या अवसरवादी कहती तो शायद ज्यादा सही रहता।
रिद्धू के सर से पैर तक आग लग चुकी थी। आंखों के आगे इतिहास के कई राग पड़ते पन्ने फिर से धधक उठे थे। माना ली सहेली है, पर है तो ब्रिटिशी, आखिर अपना रंग दिखाई दिया। रिद्धू सोचे बगैर न रह सकी, पर ली उसके मन में उठते तूफान को देख भी पा रही थी और समझ भी। उसे दुखी करने का तो उसका कतई इरादा नहीं था। गले लगाकर बोली, 40 साल से यहाँ रह रही हो, इतनी स्ट्रांग इंडियन आइडेंटिटी रखोगी तो जी नहीं पाओगी खुशी खुशी किसी भी क्षेत्र में। आगे नहीं बढ़ने देगी तुम्हें तुम्हारी यह अलग थलग सोच और पहचान। रिद्धू का मन नहीं किया कि वह अब उसके साथ कहीं भी जाए, पर इतनी नरम दिल और सहृदय थी कि गुस्से में भी किसी का मन दुखाना आता ही नहीं था उसे। क्या आदमी को अपने ही घर में मनमाफिक नहीं रहना चाहिए ली? खुश नहीं होना चाहिए? आगे बढ़ते जाना क्या इतना ज्यादा जरूरी है? बस यही पूछती चुपचाप कार में जा बैठी रिद्धू। अब स्तब्ध होने की अंग्रेज सहेली ली की बारी थी। क्या सब वे हिंदुस्तानी उसकी इसी सहेली की तरह स्वाभिमानी और दृढ़ थे? कैसे उसके पूर्वजों ने इतने साल राज किया फिर? शायद नहीं, या फिर शायद कभी एक दूसरे के बारे में कुछ जानना ही नहीं चाहा हो। पर वे दोनों सहेलियां एक दूसरे के बारे में आज बहुत कुछ नया जान चुकी थीं। कुछ ऐसा जो सच होकर भी उद्वेलित कर रहा था दोनों को। और सोच से होड़ लगाती कार भी तो घुमावदार सड़कों पर उनकी सोच की ही रफ्तार से बढ़ी जा रही थी। उतरते ही दोनों ने एक दूसरे के उदास चेहरे को देखा और जबरदस्ती ही मुस्कुराने की असफल कोशिश की। जब नहीं रहा गया तो रिद्धू ने ही पहल की। मुस्कुराओ ली, तुम मुस्कुराती और चहकती हुई ही अच्छी लगती हो। उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए ली ने भी हंसने की कोशिश की, पर एक छोटी सी मुस्कान ही होठों पर खींच पाई। तुम बहुत अच्छी, बहुत सरल हो रिद्धू, भला तुम्हें उदास देखकर मैं कैसे खुश हो सकती हूँ। उसकी गहरी रुंधी आवाज से रिद्धू जान गई थी कि सहेली झूठ तो नहीं ही बोल रही है, और अगर अभी इसी वक्त उसने इसे माफ नहीं किया तो रो भी पड़ेगी। देखो, आज भी तो तुम अपनों के ही बीच में हो और अपने ही घर में हो रिद्धू। ली अभी भी सहेली की खोई मुस्कान नहीं ढूंढ पा रही थी, और तब रिद्धू ने आगे बढ़कर ली को एक बार फिर से गले लगा लिया। अब ली को गला खकारने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी।
कैसे भी अपने को संयत करती रिद्धू के गली लगी लगी ही वह दोबारा बहुत ही धीमी और भावविहीन आवाज में रिद्धू से कहने लगी, एक बात और बताऊं रिद्धू, मुझे पहले से ही पता था कि तुम यही कहोगी जो तुमने आज और अभी अभी कहा, और वही करोगी जो किया भी, तभी तो तुम मेरी सहेली हो। अब खिलखिलाकर हंसने की रिद्धू की बारी थी। हमारे पूर्वजों के बीच जो घटा, क्यों न हम उसे इतिहास के पन्नों में ही रहने दें ली। वैसे भी क्या किसी के कहने भर से फूल महक बदल देता है, हीरा चमक खो देगा। रिद्धू और ली के स्नेह पगे आंसू एक साथ ही सदियों से बंजर पड़ी उस नफरत और गलतफहमियों की दरारों से तार तार जमी पर गिरे और उसे सींचने लग गए। जमीन जिसे कभी हजारों के खून ने रंगा था, नफरत की आग ने झुलसाया था। रिद्धू को लगा आज जरूर ही कोई त्योहार होना चाहिए, होली दिवाली सा एक बड़ा त्योहार। आज न सिर्फ रिद्धू के घर में अमलतास फूला था, अपितु बरसों से भटकती प्यासी और तरसती रिद्धू की जड़ें तक नम थीं। अपनी जमीन, अपना basera जो पा चुकी थी।
basera, अभी आप Shail Agarwal से उनकी यह कहानी सुन रहे थे। यह कहानी जिस संग्रह में शामिल है उसका शीर्षक भी basera ही है। उनका यह कहानी संग्रह नीलकंठ प्रकाशन दिल्ली ने छापा है। Shail Agarwal की अन्य प्रकाशित पुस्तकों में कहानी संग्रह Dhruv Tara, कविता संग्रह samidha और निबंध संग्रह london पाती शामिल हैं। पिछले कुछ वर्षों से Shail Agarwal लेखनी नामक एक ई पत्रिका का संपादन भी कर रही हैं। cineink पॉडकास्ट की पेशकश ब्रिटेन में hindi कहानी सीरीज के अंतर्गत अगली कड़ी में आपकी मुलाकात एक और कहानीकार से होगी। मुझे अचला शर्मा को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
cineink.com। ये थी cineink पॉडकास्ट की प्रस्तुति। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो हमें विश्वास है कि आप वास्तव में गंभीर किस्म के श्रोता हैं। तो बस hindi और उर्दू के सभी तरह के पॉडकास्ट सुनने के लिए आप शौक से cineink का दामन थाम लीजिए। हम पॉडकास्ट के तकरीबन सभी मशहूर प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और यूट्यूब पर भी। और अगर आप हमारे सभी radio और टेलीविज़न के प्रोग्रामों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर आइए, cineink.com, cineink.com। आप हमें अपनी प्रतिक्रिया और राय भी लिख सकते हैं। post@cineink.com। Email ID note कर लीजिए, post@cineink.com। Cine Ink podcast, Hindi और उर्दू के प्रोग्रामों का मशहूर मंच।